हेलो बच्चों, आज की worksheet है 29 maths class 10th English medium. वैसे ये worksheet आपको पहले खुद करनी है और आप पहले खुद करेंगे इसको, उसके बाद ही आप लोग इसको देखेंगे, मैच करेंगे अपना आंसर कि हाँ जी answer. A B C D are vertices of a parallelogram A B C D, और उसमें डी के वर्टिसेस नहीं है, हमारे फोर्थ वर्टेक्स को निकालना है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक पैरेललोग्राम बनाते हैं, एक मिनट इरेज करते हैं इसको। पैरेललोग्राम बना लेते हैं हम लोग, एक बना लिया और नाम दे दिया हमने इसका A B C D। ठीक है, इसके पॉइंट है -1, 0, इसके हैं 3, 1, 2, 2 और इसके नहीं है तो हम x और y मान लेते हैं। ठीक है, अब ये निकालना है हमें, dxy निकालना है। ठीक, कैसे निकलेगा हम जानते हैं कि पैरेललोग्राम के जो डायगोनल्स हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं। कलर ले लेते हैं हम, तो डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तो किस पॉइंट पे कर रहे हैं, हमने मान लिया वो पॉइंट है O। ठीक है, OAB, यानी ये जो डायगोनल है ये हम BC BD से निकालें या AC से निकालें, मिड पॉइंट फार्मूला से हमारा हो जाएगा। मिड पॉइंट फार्मूला है ना, मिड पॉइंट फार्मूला क्या था कि O निकालना है ना, OAB आपको निकालना है, तो वो होगा x1 plus x2 upon 2, y1 plus y2 upon 2। ये मिड पॉइंट फार्मूला है। तो इसके बाद हम AC से निकालें ये वाली लाइन से, चाहे BD से निकालें, आंसर आ जाएगा। तो चलिए निकालते हैं। x1 से होगा, x1 AB से कैसे होगा, AC से कैसे होगा, x1 है -1, देखिए यहाँ लिखा हुआ है, और x2 है C 2 upon 2 comma y1 क्या है, 0 0 plus 2, 0 plus 2 upon 2, ठीक है। अब BD से निकालिए, BD से देखिए B में x1 है 3 और x2 हमने x माना है, ये x माना है अपॉन 2, और y1 है 1 प्लस y upon 2, ठीक है। अब देखिए ये जो पॉइंट है ये वाला इसके इक्वल होगा और ये वाला इसके इक्वल होगा ना। तो ये कितना आ गया, ये आ जाएगा 1 by 2 equal to 3 plus x by 2, तो 2 से 2 कट गया, ठीक है। तो यहाँ बचेगा 1 इक्वल टू 3 प्लस x, तो इधर हो जाएगा 1 माइनस 3 इक्वल टू x, तो x आ गया -2। क्लियर है। नेक्स्ट, ठीक वैसे ये वाला इसके इक्वल है तो ये हो जाएगा 2 by 2 equal to y plus 1 by 2, 2 से 2 कट जाएगा तो यहाँ 2 बचेगा, 2 इक्वल टू y plus 1, तो y कितना आएगा 2 माइनस 1, तो y की वैल्यू आ गई y बराबर 1 आ गया। तो जो हमने इसको इरेज कर दें जरा, दो दो बार हो गया, y 1 आ गया। तो जो हम d के पॉइंट थे x y वो हमारे आ गए, x y माना था ना हमने, यस, तो ये आ गया -2, 1 आ गए, ठीक है, -2, 1 आ गया। अब ऑप्शन में देखते हैं, ऑप्शन में हमारे पास ये है आंसर, आंसर देख लीजिए। नाउ ये कह रहा है कि भाई क्वेश्चन नंबर 2 जो है कि जो पॉइंट है PQT ये किसके वर्टिसेस हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल, आइसोसेलेस या स्केलन। इसका मतलब कि साइड निकालना पड़ेगा, डिस्टेंस फार्मूला करना पड़ेगा। तो क्वेश्चन नंबर 2 हम लोग लिख लेते हैं, पहले P क्या है, P लिख लेते हैं 4 3 -1 -5, 4 3, अच्छा, और Q था -5 -1, यही था ना, 4 3 -5 -1, अब 2 और -2, 2 और -2, T है 2 और -2। तो डिस्टेंस निकालते हैं हम डिस्टेंस फार्मूला से। सबसे पहले तो हम PQ निकालते हैं, तीनों इक्वल आ गया तो इक्विलेटरल है, दो इक्वल आए तो आइसोसेलेस है, नहीं तो स्केलन है। तो PQ distance formula से क्या होता है, x2 minus x1 या x1 minus x2, ठीक है। तो 4 माइनस 5, 4 माइनस और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 4 प्लस 5 होल स्क्वायर, ठीक है, फिर प्लस 3 माइनस 1 और माइनस वहाँ पे है तो माइनस और माइनस प्लस हो गया, 3 प्लस 1 होल स्क्वायर। ये सब आप फार्मूला सब कर चुके हो, इसलिए मैं फार्मूला नहीं लिख रही हूँ, आप लोगों को ये सब आता है, रिवीजन ही चल रही है। अब ये हो गया 4 प्लस 5 9, 9 का स्क्वायर कितना होता है 81, ठीक है, और ये कितना आया 4, 4 का स्क्वायर 16 होता है। तो अब इसको जोड़ दीजिए, ये हो गया 97, रूट में ही रहने देते हैं, PQ root 97 आ गया। अब चलिए हम थोड़ा सा क्या निकालेंगे, QT। QT कितना आएगा, ऐसे ही करते हैं, Q है -1 और -1 -2, x1 minus x2 whole square plus -1, और यहाँ भी माइनस है तो माइनस और माइनस ये प्लस हो जाएगा, ठीक है, होल स्क्वायर। तो कितना आ गया बच्चों बताओ, -5 -7 हो जाएगा, -7 का स्क्वायर 49 होता है, है ना, -7 इंटू -7, और ये 1 हो जाएगा और इसका स्क्वायर 1 होता है, तो ये आ गया रूट में 50। ऐसे ही रहने देते हैं, हम देख रहे हैं ये दो तो बराबर नहीं आ रहे हैं। तीसरी साइड देख लेते हैं, PQ QT हो गया, अब PT की बारी है, PT होगा वही x1 minus x2 whole square, ठीक है। तो तीसरा ले लेते हैं, PT यानी हो गया 4 minus 2, 4 minus 2 whole square, इसको इरेज करके छोटा बना लेते हैं, हाँ, तो 4 माइनस 2 होल स्क्वायर, और फिर प्लस 3 माइनस ये है ना, तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस 2 हो जाएगा, होल स्क्वायर इक्वल टू क्या आया बच्चों, 4 माइनस 2 2 होता है, 2 का स्क्वायर कितना होता है 4, और ये 5 का स्क्वायर 25 हो जाएगा, तो इक्वल आ गया कितना आ गया 29। ठीक है, आप लोग इसको करके फिर चेक करेंगे आप। तो अब ये देखिए कि तीनों इक्वल नहीं है, PQ is not equal to QT is not equal to PT। तो कौन सा ट्रायंगल है आप बताइए तीनों में से, ऑप्शन देख लीजिए। तो ये है स्केलन ट्रायंगल। कौन सा ट्रायंगल है, स्केलन ट्रायंगल। समझ में आ गया। अब ये आंसर हमारे सामने है, ये फर्स्ट का क्वेश्चन था, फर्स्ट का आंसर था, होप आपको समझ में आ गया होगा। ये हमने सेकंड का यहाँ से किया है, ये सेकंड क्वेश्चन है, ठीक है। अब देख लीजिए स्क्रीन पे है आपके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1, इसको क्योंकि हम इरेज करने जा रहे हैं सामने सामने लिखने के लिए, तो इसीलिए ये ज़रूरी है कि आपको हमने फर्स्ट क्वेश्चन दिखा दिया है, आपने देख लिया है, समझ लिया है। क्वेश्चन नंबर 3 पढ़ते हैं इतने। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है कि डिस्टेंस निकालना है। जैसे डिस्टेंस फार्मूला पता है ना, x1 minus x2 whole square, y1 minus y2 whole square, formula आपको पता है। तो हम डिस्टेंस निकालते हैं क्वेश्चन नंबर 3 में, ये आपको दे रखा है, तो नाम दे देते हैं A, A, 2a है, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा सवाल तो। और B है माइनस ए ए, तो ए बी की डिस्टेंस निकालेंगे तो ए बी आएगा, क्या आएगा, ए और माइनस है तो प्लस हो जाएगा ये, a plus a whole square और 2a minus a whole square हो गया ना, y1 minus y2 whole square. तो ये हो जाएगा 2a का स्क्वायर और ये 2a में से a के चला गया तो कितना आ गया, एक सिंगल a का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा 2a का स्क्वायर मतलब 2 का स्क्वायर 4 और a square, 2a into 2a plus a square, ये भी 1 है, इतने सारे 1 हो गए, इरेज कर देते हैं, ये 1 है। अब इसको ऐड कीजिए, 4 और 1 5a square, तो 5 तो बाहर आएगा नहीं, √5 ही रहेगा और ए स्क्वायर का ए बाहर आ जाएगा, तो ये यूनिट जो भी दिया हुआ आप लिख देंगे यहाँ पे। तो इसका आंसर क्या आया, √5a unit. ठीक है, क्लियर है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, 3 आपके सामने है, 4 देखते हैं। इनमें से कौन से कोलिनियर है। कोलिनियर का मतलब होता है जो एक ही लाइन पे आ रहे हैं तीनों पॉइंट, तो हम लाइन को मिला के देखते हैं, ये तो कोलिनियर नहीं है। ठीक है, इसको मिला के देखते हैं, इसमें तो देखिए तीनों पॉइंट अलग अलग हैं तो कोलिनियर नहीं है। इसमें भी देखिए ये पॉइंट अलग रह गया, तो हमारे पास एक लास्ट ऑप्शन रह गया, ये वाला देखेंगे तो अब ये एक ही लाइन पे है तो आंसर सी ही है। क्लियर हो गया। अब पांचवें क्वेश्चन का आंसर करते हैं। क्या बोल रहा है, फ्रॉम the point Y एक लाइन सेगमेंट जो ज्वाइन हो रहा है W और Z 1:2 से, ठीक है, उसको डिवाइड करता है। तो आपके उसको बताना है कौन से क्वाड्रेंट में, तो पहले पता लगाना पड़ेगा ना पॉइंट क्या है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 5, चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। तो देखिए एक तरह का सिंपल बना लीजिए, यहाँ W Z है और यहाँ पे कहीं पॉइंट आ गया Y, 1:2 में डिवाइड कर रहा है और इसकी वैल्यू है -5 4 7 1। तो m1 ratio m2 आपके पास है 1:2। जो भी नए व्यूवर्स जुड़ रहे हैं पिछली वीडियो जरूर देखें, आपको सारा समझ में आता जाएगा। तो चलिए अब ये x1 x2 है और ये y1 y2 है, डायरेक्ट करते हैं। हमें इसके कोऑर्डिनेट निकालने हैं, कोऑर्डिनेट का नाम दे देते हैं ए बी दे देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो ये हो जाएगा y A B है ना, बराबर क्या होता है m1 x2, m1 यानी 1 और x2 है 7 प्लस m2 2 x1 है -5 अपॉन m1 plus m2 यानी 1 प्लस 2 3 हो जाएगा। ठीक वैसे ही m1 यानी 1 y2 1 plus m2 2 और y1 है 4 अपॉन 3 हो जाएगा ये भी। ठीक है, तो अब हम इसे सॉल्व करके देखें तो हम देख रहे हैं कि 7 और 5 2 जा 10 हो गया बाय 3 और ये 1 प्लस 4 2 जा 8 बाय 3 आ गया। क्लियर है, समझ में आ रहा है? तो ये आ गया -3 बाय 3 और ये आ गया हमारा 9 बाय 3। अब इसे काटा जाए तो ये तो हमारा आएगा -1 और इसको काटेंगे तो ये आएगा 3। तो -1 और 3 यानी x का जो पॉइंट है वो -1 का है, 3 प्लस का है। तो चलिए समझते हैं किसी क्वेश्चन से, इसी में समझ लेते हैं कि देखिए ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, ये सेकंड क्वाड्रेंट होता है, ये थर्ड है और ये फोर्थ है। ठीक है, तो देखिए माइनस एक्स माइनस का है, वाई प्लस का है, तो एक्स माइनस का कहाँ है, ये वाली लाइन है ना, और वाई प्लस का ये लाइन है, तो यहाँ पे माइनस और माइनस होता है और ये दोनों तो प्लस प्लस होते हैं। ठीक है, और ये सॉरी ये माइनस और प्लस है, ठीक है, वाई प्लस का, ये माइनस और माइनस है, और ये होगा एक्स प्लस का और वाई माइनस का। तो अब ये बताइए हमारा पॉइंट आ रहा था ये -1 3, यानी कि कौन सा क्वाड्रेंट है वो, सेकंड क्वाड्रेंट है ना, तो इसका आंसर होगा सेकंड। क्लियर हो गया। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 आपके सामने डिस्टेंस फार्मूला यूज किया गया है। नाउ अब इसके पॉइंट निकालने हैं। ए बी जो है ABCD एक स्क्वायर है, इस पर ध्यान दीजिए, स्क्वायर है, स्क्वायर का मतलब कि ये जो साइड है इस तरह से, ये इस तरह से इक्वल होंगी। तो सबसे पहले हम ये पता लगाते हैं ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, तो इसके कोऑर्डिनेट तो 0 0 होंगे। तो ये हमारा आंसर आ गया, बी का तो आ गया 0 और 0। ठीक है, अब ये 4 होते हैं क्योंकि ये पॉइंट है ना यहाँ पे 0, 4, तो ये 4 डिस्टेंस होगी और ये भी 4 डिस्टेंस है, तो ये भी हो गया -4, 0। ठीक है, अब ये जब ये 4 है तो ये भी 4 होगा, तो इधर वाला भी 4 होगा, तो डी के पॉइंट आएंगे 4, 4, तो हमारा इसका आंसर आ गया 4, 4।
क्लियर हुआ? तो स्क्वायर इस तरह से बनाना है और ये लॉन्ग क्वेश्चन भी बन सकता है, मतलब रिटर्न रूप में भी। तो फिगर में ऐसा है, अगर आप कहेंगे तो उसकी भी वीडियोस उस तरह की भी बन जाएगी, मतलब उस पूरे क्वेश्चन पे भी वीडियो बना सकते हैं हम लोग। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में मिड पॉइंट फार्मूला ज़रूर लिख के दिखाइएगा, मिड पॉइंट फार्मूला क्या होता है। तो चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 लास्ट क्वेश्चन है। क्या है, एक्स और वाई का रिलेशन निकालना है। ये जो पॉइंट एक्स वाई है, 7 क्वेश्चन करा रहे हैं हम लोग। एक्स वाई का जो पॉइंट है, ये जो कोऑर्डिनेट है, ये दो पॉइंटों से इक्विडिस्टेंस पे है। एक है -4 -4 और यहाँ है -2 4। ठीक है, तो इक्विडिस्टेंस का मतलब है कि ये वाली डिस्टेंस इसके इक्वल है। नाम दे देते हैं ए बी सी। तो हम ये कह सकते हैं कि ए बी इक्वल है ए सी के, तो इसका वर्ग स्क्वायर भी इक्वल होगा, A B square equal to A C square. ठीक है, तो अब डिस्टेंस फार्मूला निकाल लेते हैं। ए क्या है, x1 x है, एक्स और ये माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, 4 होल स्क्वायर इक्वल वाई, ये भी माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, y1 plus y2 हो जाएगा, प्लस 4 होल स्क्वायर, ये इक्वल नहीं है, यहाँ पे प्लस है। ठीक है, तो ये रूट में होता है ना, इसको रूट हट गया, स्क्वायर लगा दिया हमने, तो x1 plus x2 हो गया, क्योंकि वहाँ माइनस था, x1 minus x2 था तो x2 जो माइनस का इसलिए प्लस हो गया, और ऐसे ही y plus 4 whole square हो गया। ठीक वैसे ही x1 minus x2 whole square, तो माइनस का ये 2 है तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा। हम इसे डायरेक्ट लिख रहे हैं, अब तक आपको आ गया होगा। y1 minus y2 whole square. तो आपको तीन जगह देखें तो तीन जगह जो है फार्मूले लग रहे हैं। आपका फार्मूला क्या लग रहा है, एक तो लग रहा है a minus b, a minus b whole square आपको पता है, और a plus b whole square छोटी क्लासेस में बताया भी जाता है, ओरली हम लोग बताते हैं। चलिए, तो ये हो जाएगा a square x square plus b square यानी 4 का square 16 plus 2ab, 2 into 4 8, 8x आ गया। और ये भी ऐसे ही होगा, a square y square plus 16 plus 8y equal, अब इसका लिखते हैं ए स्क्वायर मीन्स कि x square plus 4 square यानी 2 स्क्वायर यानी 4, फिर प्लस 2ab, 2ab यानी कि 2 into x, 2 into 2 into x यानी 4x प्लस अब इसका ए स्क्वायर लिखिए, y square plus b square यानी 4 स्क्वायर 16 माइनस 2ab आएगा यानी 8y आ गया। अब काटना शुरू करते हैं, तो चलिए एक्स स्क्वायर से देखिए एक्स स्क्वायर कट जाएगा, कट गया ना, एक प्लस एक माइनस हो जाएगा, आके लेफ्ट या राइट कहीं भी ले जाए। 16 से 16 कट जाएगा, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट गया। अब कुछ कट रहा है नहीं, तो हम लिख लेते हैं पहले कि 8x है उसको लिख लेते हैं यहाँ पे 8x, और ये 4x है राइट में, ये लेफ्ट में आ जाएगा, तो क्या होगा बताइए, 4x left में आके माइनस का 4x हो जाएगा, ठीक है। प्लस ऐसे ही 8y है और अब ये 8y उधर जाके प्लस का हो जाएगा 8y। अब बचा क्या, 16 बचा ना, प्लस 16 और ये लेफ्ट में जाके ये माइनस का 4 हो जाएगा इक्वल टू 0, राइट में आपके 0 बचेगा, ठीक है, क्या बचेगा 0। तो हम देख रहे हैं कि 8 माइनस 4 4 होता है, ये 4x हो गया, प्लस इसको भी देखिए 16y हो गया और प्लस 12 आ गया इक्वल टू 0। अगर हम देखें तो ये सब 4 से डिवाइड हो रहे हैं, तो हम 4 से सबको डिवाइड कर देंगे सब जगह, ठीक है। तो ये आ जाएगा x है ना, एक x आ गया, प्लस इसको काटिए 4y, इसको काटिए प्लस 3 इक्वल टू 0। ये आ गया जी हमारा x और y में रिलेशन। क्लियर हो रहा है आपको, समझ में आ गया? तो इस तरह से हमारी worksheet पूरी होती है। क्वेश्चन नंबर 7 ये आपके सामने स्क्रीन पे है। और अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो जल्दी लेकर आएंगे हम, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।